ये कि UGC NET की परिक्षा भी निरस्त हो गई और NEET की परिक्षा पे लगातार सवाल उठागे UGC NET की वो परिक्षा जो शिक्षक बनाती है वो शिक्षक जो देश का भविश्य बनाने का काम करती है नीट की परिक्षा जो डॉक्टर बनाती है, जो देश का स्वास्थ ठीक करने का काम करती है। ऐसी परिक्षाओं में भी धानली हो रहे हैं जो बड़ा सा वाज है। यह हाल है, तो दूसरी छोटी परिक्षाओं में क्या होता होगा उसकी तो बात ही मत कीजिए। अभी देश में नीट परिक्षा में हुई धानली को लेकर दवाल मचा हुआ है। लेकिन इसी बीच नेशनल टेस्टिंग एजनसी यानि ने यूजी सी नेट परिक्षा को रद क कर दिया है। इस परिक्षा में भी धानली की आशन का बताई जा रही है, जिसकी अब सी बीच जांस होगी। मेडिकल इंट्रेंस टेस्ट नेट को लेकर दवाल मचा हुआ है। उसके रिजल्ट का विवाद अभी ठंडा भी नहीं पड़ा कि सिक्षा मंत्राले ने यूजी इसी नेट परिक्षा नए सीरे से आयोजित की जाएगी। सरकार के मुताविक परिक्षा में गरवड़ी की मामले सामने आये हैं और इसकी सीवियाई जांस की जा रही है। लेकिन अब छात भड़क रहे हैं। छात आक्रोशित हैं और सोसल मीडिया पर छात्रों और पैरें नहीं कम से कम इन परिक्षाओं के जर्ये एक बहतर भविष्य बनाने में जुटे छात्रों को कॉलेजों में दाखिला तो मिल पाए अब तो वो भी नहीं मिल पा रहा है। लाकों बच्चे इन परिक्षाओं के लिए वर्षों तक मेहनत करते हैं और परिक्षा होते ही या तो प्रशनपत्र लिख हो जाता है या फिर परिक्षा को ही रद कर दिया जाता है। छात्रों के भविष्य के साथ ये खिलवार सही नहीं है। पर्शन इस धादली से जुड़े बताय जा रहे हैं हाला कि अब तक मंत्री का नाम सामने नहीं आया। उदर इस मामले में बिहार के उपमुख्य मंत्री तेज़स्वी यादो का नाम आ रहा है। बिहार के वर्तमान उपमुख्य मंत्री विज़सिन्हा ने कहा है कि यादों के पार्टी से जुड़े हैं नीट यूजी पेपर लिग केस में जो लोग पकड़ाए हैं उनका संबंध तेजस्वी यादों से है ये बहुत बड़ा आरूप है पुलिस अभी सेंगल से भी जांच कर रही है लेकिन कुल मिलातर चात्रों का भविश्य पूरी तरह से गर्त में दिख रहा है क्योंकि नीट और नेट ये दोनों इतनी बड़ी परिक्षाएं इसमें लाखों की संक्या में चात्र बैठते हैं और इन परिक्षाओं में इस तरह की लापरवाई इस तरह की धादली होना ये बताता है कि कहीन कहीं सिश्टम फेल्योर है कहीन कहीं सरकार को भी खाटगरे में खड़ा करता इस पूरे मामें पीक्या कान हाय जल्दी कमेंट कीजिये मिलते यह वीडियो में काम करते हैं इसी परिक्षाओं में भी धांदली हो रहे हैं जो बड़ा सवाल है भारती जनता पार्टी की सरकार ने एक भी परिक्षा बिना पेपर लीक हुए संबव नहीं हो पारी है भारती जनता पार्टी की सरकार में देश के नौजवानों का छात्रों का भरोसा नहीं रहे गया